अट नाइन देख रहें आप और आज कही न कहीं दुनिया एक बार फिर से चौकी है जब डोनाल ट्रम्प ने अमार्का के राश्पती चुनाव में जीत हासल की ट्रम्प का जीतना सिर्फ अमार्का तक ही सिमित नहीं है बलकि इसका असर दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र यानी भारत पर भी पढ़ने वाला है तो क्या भारत के लिए ट्रम्प की ये जीत एक शुप संकेत है या फिर कोई छिपी हुई साजिश है नमस्कार आपके साथ मैं हूँ काजू नराए इस खबर पर हम गहराई से चौचा करेंगे कि जोनाल ट्रम्प की जीत भारत के लिए क्या माईनी रखती है कुछ महीनों से ये सवाल उच्छ रही थे कि अगर जोनाल ट्रम्प फिर से अमारिका के राश्पती बनते हैं तो भारत को क्या फाइदा हो सकता है क्या ये सिर्फ एक सायोग है कि ट्रम्प की जीत के बाद भारतिय बाजार में हलचल मशीनली है अगर हम ट्रम्प की अमारिका में जीत और भारत के बीच सम्मंदों को समझे तो हमें एक दिल्चस्प कनेक्शन मिलता है ट्रॉम्प की विदेश नीती और भारत के साथ उनके रिष्टे हमेशा मजबूत रहे हैं ट्रॉम्प के राश्पती बनने के बाद भारत और अमारिका के बीज व्यपार, सुरक्षा, सामरिक रिष्टे नए आयामों तक पहुँचे हैं साल 2016 में जब ट्रॉम्प ने भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी से मलाकात की थी तब उन्होंने कहा था कि भारत और अमारिका के रिष्टे दुनिया के लिए उढ़ाने होगे इसके बाद से कई समझ होते हुए और भारत को अमारिका से नई तक्नीकी मदद और निदेश मिला लेकिन अब सवाल ये उठता है कि क्या ट्रॉम्प की जीद से भारत को कुछ और मिलेगा क्या अमारिका भारत से अपने वेपारिक सम्मंधों में और तेजी लाने वाला है दल्चस्प बात ये है कि ट्रॉम्प का जो कारुबार है उसमें भारतीय कमपनियों का बड़ा हाथ रहा है कई भारतिय आईटी कंपनियों के लिए अमारिका उनका सबसे बड़ा बाजा रहा और अब ट्रॉम्प की जीत के बाद अमारिकी कंपनियों का भारत में और मिवेश बर सकता है ट्रॉम्प ने अपनी जीत के तुरंट बाद ये संकेत दिये थे कि वो भारत को चीन से मुकाबला करने में और सही योग देंगे अमेरिकी रक्षामान चाले ने पहले ही भारत को तफनीकी मदद देने का फैसला कर लिया था जिससे भारतिये स्यन्य ताकत को बढ़ावा मिला क्या ये ट्रॉम के दूसरे कारकाल में और बढ़ेगा एक ट्विस्ट कुछ विशेशगे मानते हैं कि भारत और अमार्का के बीच एक नया गुपत समझोता भी हो सकता है जो चीन को भारत के खिलाव और अमार्का के खिलाव अपनी ताकत बढ़ानी से रोप सके लेकिन क्या ये सब इतना सीधा है? क्या हम सिर्फ एक शानदार आर्थिक साज़ेदारी की उम्मीद कर रहे हैं? या इसके पीछे कुछ और गहरी साज़िश है यहाँ एक बड़ा सवाल क्या ट्रॉम की जीत कासर केवल व्यफार और रक्षा तक ही सिमित रहेगा? कुछ खूफिया सूथ्रों के मताविक ट्रॉम की जीत से भारत और अमार्का के बीच एक नया अंतरराष्ट्य संस्वाता हो सकता है जो चीन के खलाफ एक मैतुकूर मोर्शा खूलेगा देखे भारत के लिए ये समय बड़ी रणीतिक चतुराई का है ट्रॉम की नीटियों से भारत को अब सिर्फ कारोबारी फाइड़े ही नहीं बलकि साम्लिक सुरक्षा के लिहाद से भी बड़ा लाब हो सकता है यानि ये कहा जा सकता है कि धान मंत्री नरेंदर मोधी का ये ट्रॉम काड है और यदि भारत सही समय पर सही कदम उठाता है तो ये उसका वैश्विक नतित्तु में भी एक बड़ा कदम हो सकता है तो क्या ये ट्रॉम का दूसरा कारिकाल भारत के लिए सुरहरे अफसरों के शिरवार करेगा या फिर इसका असर कहीं और कहीं गहरे और काले रास के इशारा करता है आने वाले समय में ये हम देखेंगे आप हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए News World India